Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हिमा दास ने पिछले 20 दिन में छः गोल्ड मेडल जीतकर पूरे भारत देश को गौरवान्वित किया है। तो इस वीडियो में आपके लिए हिमा दास से रिलेटेड Current affairs के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट और मेल किया था कि सर हिमा दास पर एक स्पेशल वीडियो बनाई, तो आपकी डिमांड पर ये वीडियो लेकर आया हूँ मैं। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, क्योंकि कोई भी चर्चित टॉपिक होता है तो एग्जाम में इस टॉपिक से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक में आपके सारे क्वेश्चन मैं कवर किया हूँ, एक भी क्वेश्चन ऐसे बाहर नहीं जाएगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। और देखिए दोस्तों, हिमा दास ने पूरे भारत को गौरवान्वित किया है, तो उनकी इस उपलब्धि को आपको इस वीडियो को शेयर करके हर भारतीय तक पहुँचाना है, तो ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा रिकॉर्ड शेयर करें, जिस तरह से उन्होंने रिकॉर्ड बनाया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो में रिकॉर्ड शेयर होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। और इस वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर करिएगा। चलिए देखते हैं ये वीडियो, और उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में जो बेल आइकन है, नोटिफिकेशन बेल, उसको जरूर ऑन कर लें, ताकि आपको ऐसे ही Current affairs के वीडियोस मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा महत्वपूर्ण सेशन। पहला क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, प्रसिद्ध भारतीय एथलीट हिमा दास किस राज्य से हैं? तो देखिए दोस्तों, आपको बताना है कि जो हिमा दास हैं वो किस स्टेट से हैं। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, असम से हैं, ठीक है। असम के किस जिले से हैं ये? तो असम में जिला इनका जो है वो है नौगांव, और गांव का नाम है ढींग, ढींग गांव का नाम है और असम राज्य से हैं। ओके, देखिए अगर यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाए कि इनका जन्म कब हुआ था, तो हिमा दास का जन्म हुआ था दोस्तों नौ जनवरी सन दो हज़ार में, नौ जनवरी सन दो हज़ार में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो हिमा दास असम से हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हिमा दास का प्रसिद्ध उपनाम क्या है? तो हिमा दास का जो फेमस उपनाम है दोस्तों वो है ढींग एक्सप्रेस। इनके गांव का नाम क्या है? ढींग, तो उसी की वजह से ये बहुत फेमस है ढींग एक्सप्रेस के नाम से। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए ढींग एक्सप्रेस के नाम से कौन सी प्रसिद्ध भारतीय एथलीट फेमस है, तो वह हिमा दास, ठीक है, ढींग एक्सप्रेस, ये आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, हिमा दास के कोच का क्या नाम है? हिमा दास के कोच का क्या नाम है आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमा दास के कोच का नाम है निपोन दास, ठीक है, ऑप्शन सी निपोन। हिमा दास के कोच का क्या नाम है? निपोन। अगला क्वेश्चन है, देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमा दास को अर्जुन पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? यानी कि जो अर्जुन अवार्ड है हिमा दास को कब दिया गया था अर्जुन अवार्ड? तो अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था सन दो हज़ार अठारह में। दो हज़ार अठारह में हिमा दास को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब यहाँ से अर्जुन पुरस्कार से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेता है, तो मैं आपको सारे क्वेश्चन बता देता हूँ, ठीक है। तो अर्जुन पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? नाइनटीन सिक्सटी वन में, उन्नीस सौ इकसठ में अर्जुन पुरस्कार की स्थापना हुई थी, शुरुआत की गई थी, ठीक है। खेल के क्षेत्र में दिया जाता है ये अर्जुन पुरस्कार। तो हिमा दास को दो हज़ार अठारह में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, निम्न में से कौन एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर हैं? एडिडास कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो यह है एथलीट हिमा दास। हिमा दास जो एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर हैं। देखिए एडिडास ये कहाँ की कंपनी, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, एडिडास दोस्तों जर्मनी की कंपनी है। और एडिडास के बारे में तो आपको पता होगा कि ये फुटवियर, स्पोर्ट्स वियर की फेमस कंपनी है ये, ठीक है। तो एडिडास की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? Hima Das, option B.
अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में यूनिसेफ ने किस भारतीय खिलाड़ी को अपना यूथ ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो यूनिसेफ ने किस भारतीय खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया, youth brand ambassador? Right answer हो जाएगा हिमा दास। ये यूनिसेफ क्या है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो इसका फुल फॉर्म होता है United Nations International Children Emergency Fund, United Nations International Children's Emergency Fund. देखिए दोस्तों, अगर यूनिसेफ की स्थापना पूछ लीजिए कि स्थापना कब हुई थी यूनिसेफ की, इसकी स्थापना हुई थी, फॉर्मेशन हुआ था 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे यूनिसेफ का? न्यूयॉर्क यूएस में है, ठीक है, न्यूयॉर्क यूएस में। तो यूनिसेफ ने किस भारतीय खिलाड़ी को अपना यूथ ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? हिमा दास को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है देखिए दोस्तों हमारा, हाल ही में हिमा दास ने पोजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में कितने मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता है? तो देखिए दोस्तों, पोजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में कितने मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता था हिमा दास ने? 200 मीटर में, ठीक है, 200 मीटर में। देखिए दोस्तों, ये इनका आपको बता दें कि ये इनका पहला गोल्ड मेडल था 2 जुलाई को, और इन्होंने दोस्तों 23.23.65 सेकेंड में जो है गोल्ड ये रेस पूरा किया था उन्होंने। कितने टाइम में? 23.65 सेकेंड में उन्होंने रेस को पूरा किया था, ठीक है। 200 मीटर रेस में इन्होंने जीता है। तो चलिए, पोजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में 200 मीटर रेस में जीता था, और ये कहाँ पे हुआ था पोजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स, ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। तो कहाँ पे हुआ था? पोलैंड में, ठीक है, पोलैंड। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए दोस्तों हमारा, पोलैंड के कुटनो एथलेटिक्स मीट 2019 में कितने मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता था? तो यहाँ पर भी इन्होंने 200 मीटर रेस में ही गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। कुटनो एथलेटिक्स मीट 2019 में कितने मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता था? 200 मीटर। और ये कहाँ पे हुआ था? ये भी पोलैंड में हुआ था। और इसमें कितना टाइम लिया था इन्होंने? 23.97 सेकेंड, ठीक है, 23.97। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों हमारा क्या है, नोव मेस्ट्रो एथलेटिक चैंपियनशिप के कितने मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता है? तो आपको बताना है कि जो नोव मेस्ट्रो एथलेटिक चैंपियनशिप हुई थी कितने मीटर रेस में हिमा दास ने गोल्ड मेडल जीते हैं। तो ये इसका राइट आंसर होगा 400 मीटर में, ओके, 400 मीटर में। और कितने सेकंड में कितना टाइम लिया था इन्होंने? 52.09 सेकेंड, ओके। और ये कहाँ पे हुआ था नोव मेस्ट्रो एथलेटिक चैंपियनशिप? चेक रिपब्लिक में किया गया था। कहाँ पे? चेक रिपब्लिक में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है कितने मीटर, 400 मीटर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, असम का स्पोर्ट्स ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखिए दोस्तों, असम का जो स्पोर्ट्स ब्रांड एम्बेसडर है वो है एथलीट हिमा दास। असम की बात करें तो कैपिटल क्या है? दिसपुर है। सीएम है वर्तमान में सर्बानंद सोनोवाल, गवर्नर है जगदीश मुखी। तो असम का स्पोर्ट्स ब्रांड एम्बेसडर हिमा दास है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में हिमा दास ने क्लांदो एथलेटिक्स मीट में 2019 में गोल्ड मेडल जीता, यह प्रतियोगिता कहाँ आयोजित हुई थी? तो यह प्रतियोगिता आयोजित हुई थी चेक रिपब्लिक में। ऑप्शन सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, चेक रिपब्लिक में हुई थी, ठीक है। क्लांदो एथलेटिक मेमोरियल में कहाँ पे आयोजित हुई थी? चेक रिपब्लिक में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, I A F world under twenty athletic championship की 400 मीटर दौड़ स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका हिमा दास। ये आई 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 ए एफ ये क्या है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। देखिए इसका फुल फॉर्म होता है international association of athletics federation. क्या होता है full form? International association of athletics federation. ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी आई ए एफ की? 1912 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मोनाको में। तो I I F world under twenty athletic championship की 400 मीटर दौड़ स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? हिमा दास हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा, एशियन गेम्स 2018 में 400 मीटर रेस में कौन सा मेडल जीता था? तो हिमा दास ने एशियन गेम्स 2018 में 400 मीटर रेस में सिल्वर मेडल जीता था। कहाँ पे हुआ था एशियन गेम्स 2018? तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में। ओके, तो ये थे hima das से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। नेक्स्ट किस टॉपिक का वीडियो चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अपना जरूर बताएं अपना फीडबैक। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।